हलो फ्रेंट्स फ्रेंट्स स्वागत है आपका हमारे चैनल सुमन के चन हिंडी में और फ्रेंट्स मैं आज आपके लिए बहुत ही बढ़िया रेसिपी लिए आई हूँ आज हम बनाने वाले हैं ऐसी सब्जी जो पनीर की सब्जी की स्वात को भी कर दे फीका यानि कि आज नॉर्मल चीजों से ही सब्जी बना के खा सकते हैं तो चलिए सुपर टेस्टीस रेसिपी सब्जी को बनाना शुरू करते हैं यहां पर देखिए मैंने एक कटोरी बेसन लिया है और जो बेसन है वो आप किसी भी तरह का ले सकते हैं बारिक या मोटा और घर में बेसन तो हर अजवाइन दो से तीन पिंच जो डाइजेशन के लिए काफी अच्छी होती है बेसन थोड़ा गैस्टिक प्रॉडलम करता है यहां पर एक छोटा चमन नमक का एड़ करेंगे आप नमक अपनी टेस्ट के अकोडिंग ले सकते हैं यहां पर दो से तीन पिंच हल्दी पौड हनिया फी एड़ कर सकते ही यह अगर आपके पास थोड़ा सा पालक है तो अगर पालक भी है तो आप पालक भी अच्छे कटिंग कर के बारिक कटिंग करके एड़ कर सकते हैं यहां पर दिख liberal पना से बिलक् That aby देखिए मैं आपके सामने बनार रही हूं कि इसमें पानी सब्सक्राइब चल्ड यहां पर देखिए अभी मैं बैटर बना रही हूं पूरी तरह से बैटर बनके तयार नहीं हुआ है तो जैसा कि मैंने आपको बताएं आप इसमें पाला खराधनिया भी एड़ कर सकते हैं यहां पर देखिए इस तरह से मैंने बैटर पूरा बना लिया है थोड़ा सा पानी इसमें और एड़ करेंगे क्योंकि बिल्कुल हमें बिल्कुल पतली कंटेंसी रखनी है क्यों नहीं होने चाहिए गैस पर कड़ाई रखी है मैंने और यहां पर देखिए इसके अंदर थोड़ा सा एड़ करेंगे तेल तेल आप कमी एड़ करें और वैसे भी अभी जो बिमारी चल रही है उसमें हमें ऑईल से परेज करना चाहिए ऑईल कमी खाना चाहिए तो यहां पर यहाँ पे जादा नहीं भूरना है हमें जीरे को जितना सब्जी में पकाते हैं उतना जीरा हमें नहीं भूरना है, 2-3-5 मैंने हींग एड करिए यहाँ पे बढ़िया खुश्बु के लिए और डाइजेशन के लिए हींग और अजवाइन मैंने पहले से एड़ कर दिया क्योंकि बेशन थोड़ा सा गैस करता है काफी लोग बेशन खाना पसंद नहीं करते हैं तो अगर काफी लोग बेशन खाना पसंद नहीं करते हैं तो इस तरह से इसमें हींग और अजवाइन एड़ करके खा सकते हैं उससे कोई प्र और अभी इसको हमें continue चलाना है जब तक ये कड़ाई अच्छी तरह से ना छोड़ दे तो यहां पे अभी इसको हम continue गैस की flame medium low flame पे रखें और continue इसको आप चलाते रहें चलाते रहें चलाते रहें बीच में आपको बिल्कुल भी नहीं छोड़ना है इसको इस तरीके से और च इसको पकाना थोड़ा सा और बाकी है जब तक कि ये बिल्कुल कड़ाई नहीं चोड़ दे और इसका जो कलर है बिल्कुल येलो नहीं आ जाए क्योंकि हमने इसमें healthy add करी है और बेसन को पकाने के बाद बेसन का कलर हलका सा चेंज हो जाता है तो यहां पर देखिए भी बेटर एट किया था उस तेम थोड़ा सा वाइटनेस थी अभी इसमें बिल्कुल येलो पन है बिल्कुल पीला सा देख रहा है बनके तयार है ये तो इसको गैस को अभी बंद कर देते हैं इसको निकाल लेंगे साइड में प्लेट के अंदर और इसको ठंडा होने के लिए अगर आपके पास कोई ट्रे है तो आप उसका भी यूज कर सकते हैं तो यहां पे मैं प्लेट ले रही हूं और प्लेट के अंदर इसको निकाल लेंगे हम तो देखिए इस तरह से बिल्कुल थोड़ा सा चिपकेगा हाथ के अंदर उसमें आप घबराए नहीं यहां पे खुड़ा कच्छा भी रह जाता है तो उसके अंदर फिर आप इसकी जो पीस कटिंग होगी वह अच्छे से नहीं कर पाएंगे तो इसको बढ़िया अच्छे से तरीके से पकाना बहुत जरूरी है उसके बाद प्लेट के अंदर इसको चंबच के सारे से इस तरह चारो तर फैला लें जमा लें इसको और हलका सा इसको ठंडा होने के लिए रखें ठंडा होने के बाद ही आप इस तरह से इसके पीस कटिंग कर लें जिस भी साइज में आप कटिंग करना चाहते हैं चोटे साइज में बड़े साइज में और अगर आप इसकी जो साइज एदर मोटी कर लिए हमं सब्जी के अंदर बिल्कुल टे लगने वाली खाने के अंदर जो पनीर की सब्जी आप बनाते हैं वह भी बनाना भूल जाएंगे 아니면 इस तरह से आपने इपर बेशन की सब्जी बना के खा ली तो यहाँ पर देखिए अभी मैंने इसकी स्लाइस कटिंग कर लिए मैं आपको उठा के दिखा रही हूं देखिए कितने सुन्दर लग रही है बहुत ही बढ़िया लग रही है सकते हैं खुश्बू के लिए सब्जी में वैसे इसकी आवशकता नहीं है देखिए राई में अच्छे से तड़का लग चुका है और यहाँ पर अभी इसके अंदर एड़ करेंगे हम लैसुन का एक कुटावा पेस्ट और लैसुन और प्याज अब भी आप इस टाइम पे जिस तरह से हमारी फैली भी है तो उसमें आपको लैसुन प्याज का ज्यादा से ज्यादा उपयोग करना चाहिए क्योंकि यह हमारी इम्मूनिटी पावर को अच्छा करता है यहाँ पे देखिए हरी मिर्ची एट कर दिये बारी कटीवी प्याज एट कर दिये तो यहाँ पे प्याज हरी मिर्ची लैसुन तीनों को बड़िया सा हम फ्राय कर लेंगे इस सबजी को बनाने में थोड़ा सा वक्त लगता है मगर अगर घर में किसी भी तरह से सबजी नहीं है अगर आपके घर पे अचानक महमान आ जाते हैं भार जाके आप सबजी नहीं ला सकते हैं तो आप इस तरह से घर में बेशन से ही इस्तनी बड़िया सबजी बना के रख सकते हैं मेहमानों के सामने महमान खाएंगे तारीभ भी करेंगे और उनको भी अगर इस तरह की बारे में पता नहीं है तो वह भी इस तरह से रैसे बना लेंगे सब्जी बना लेंगे तो यहां पर दिखिए अभी ने इसको फ्राय कर लिया है प्याज को हलका सा कच्छापन न मसाले में सब्जी बने गी यह घर में मसाले होते हैं नी मसालों से सब्जी बनानी यहां पर मैं जब ब्याद करती eve सब्जी के अंदर अलग से नहीं करते यहां पे आड़क हुड़ करेंगे राज चिली पाॉडर अपने टेस्क पड़ xu ले सकते हैं जैसा तिका खाना पसंद करते हैं यहां पर भी सिसके अंदर यह स्मच कर लेंगे ila मसालोको मिक्स कर लेंगे यह मिला लेंगे मसालो को उसमें अच्छे से पिकाने के लिए मसाले को अच्छे से फ्राय कर《 extremelabilisive और टमाटर भी अँछे से मिल्ट हो जाएंगे तो हमें टमाटर पहले ही मेल्ट कर लेना है तो हमें पर दिखए bestimmt मसाले को मैंने मिला लिया है और साथ ही यहां पर मिलाने के थाथ यहां पे अभी गैस की फ्लेम को बिल्कुल आप लो ही रखें और इस पे लगा देंगे धकन धकन लगा के इसको एक मिनट तक के लिए पका लेंगे यहां मैं धकन लगा देती हूं और धकन लगा के देखिए गैस की जो फ्लेम है बिल्कुल लो रखनी है आपको यहाई पे हम इसको लोपे कर देंगे और यहाँ पे देखिए एक मिनट करीब हो चुका है डखकन अटा लेते हैं तो यहाँ पे देखिए जो कलर है काफी चेंज हो चुका है मसाले का और तेल भी सेपरेट हो चुका है तामाटर बढ़िया अच्छे से इसके अंदर मेल्ट हो चुके हैं क्योंकि हमें टामाटर को पहले ही पका लेना है पहले ही मेल्ट कर लेना है यहाँ पे थोड़ा सा पानी अайт करेंगे क्योंकि अभी हम और सब्लकुल जोलदर बनानी है सूकी नहीं बनानी है तो देखिए मैंने करीब इसके अंदर दू बड़ी ग्लास पानी एड़ कर दिया है और इस पानी को एड़ करने के बाद भी इसको भी अच्छे से पका लेना है तो हमें इसको पकाने के लिए धकन लगा के रख देंगे धकल लगा के रखेंगे इसको एक से दो मिनिट के लिए जब तक इसमें अच्छे से पानी में उबाल नहीं आ जाता है गैस की फिल्म को आप हाई रख सकते हैं कोई प्रॉब्लम नहीं है तो देखें यहां पर पानी में बड़ी आसा उबाल आ रहा है उबाल आने के साथ ही यहां पर अभी इसके अंदर जो हमने बेसन की स्लाइस कटिंग करके रखी थी वो एड़ कर देंगे इसके अंदर तो पानी के अंदर जब तक उबाल नहीं आए बड़ीया से तब तक आप इसमें इस स्लाइस आड़ ना करें और ये दिखें यहाँ पे color काफी बड़ीा change हो चुका है इकदम red color आ चुका है और पानी पेहले से कम हो चुका है हमने 2 glass पानी है तो आदा glass पानी इसमीन कम हो है और अभी इसके अंदर हम add कर देंगे colors patient की यहाँ पर करें की इंसके पस्पाद इसके बाद में आपको सब्सक्राइब करने के बाद में के वल धकन लगा के रख देना है 30 सेकंड के लिए और गैस की फ्लेम को तो मैं बताती हूं जैसा कि आपको मीडियम लोग फ्लेम पे रखना है और यहां पर करीब 30 सेकंड हो चुके हैं और अब इसके अंदर करेंगे ब पर अब बारी कटा वहरा दन्याइड कर देंगे और इस तरह से बारी कटा वहरा दन्याइड करने के बाद में इसको एक बार हो रहा हम अच्छे से चम्चे के सारे से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के साथ ही यहां पर सब्जी बनकी तयार है तो फ्रेंड वीडियो झाल झाल झाल